सट्रमेव जएते में आपका एक बार फिर स्वागत है सट्रमेव जएते वह कारिक्रम है जहां पर कारिक्रम के दर्मियान हम सत्स इhy बात करते हैं दर्श को हम लोग एक चीज बात करें है एक चीज पर काफी देशन द कर всё्चता है वो है महिलाओं को बराबरी का हक देने की पुर्जोर कोशिश की गई कि हर सरकार भी लेकिन क्या हम वहां तक पहुच सकें कि हम खुलकर ये बात कह सकें कि महिलाओं को बराबर का हक मिलता है उतर प्रदेश चुनाओं आज से चार महीने बाद पूरी तेजी के साथ सामने आ जाएगे इसके बाद उत्राखंड में भी चुनाओं है अब उत्तर प्रदेश के चुनावों में समय है कम लेकिन इससे पहले प्रयंका गांधी जो कि उत्तर प्रदेश के चुनावों में कॉंग्रेस पार्टी को लीड कर रही है एक बार फिर जोश भरने का काम कर रही है अपने कारेकरताओं में और एक बात जो मैं हर दफ़ा कहता हूँ कि प्रेंका गांधी के अंदर वो कुबत है, वो माद्दा है कि वो कॉंग्रेस की सबसे ज़्यादा भिर जुटा उनने पा है लेकिन ऐसे में प्रेंका गांधी ने एक टरंप कार्ड खेला है जो कि अमोवन हर पार्टी खेलती है लेकिन प्रेंका गांधी ने कॉंग्रेस का जो टरंप कार्ड है वो खेला और उसमें बताया कि खेला दरसल इस बार ये है कि महिलाओं को 40 फीसली टिकट जटरंट किया जाएगा ठीक है अच्छी बात है महिलाओं को मौखा मिले हर चीज में लेकिन इसके साथ ही अब इसकी आच जो है वो देवभूमी तक पहुँच चुई है अब देवभूमी में भी इसकी बात होने लगी है देव भूमी में इसकी बात तो हुई लेकिन इसके साथ ही एक अलग सी चीज निकल कर साथ है क्या हम लोग यह सोच सकते हैं कि कॉंग्रेस हो या बीजेपी हो दोरों ही मुख्य जो पार्टियां हैं जो आपस में लड़ती है जो उत्राखंट पर समय समय पर बदलाओ करते हुए शासत कर चुकी है क्या आप सोच सकते हैं कि इनकी बोली इनका स्वर एक हो जाए लेकिन इस बार हुआ है कॉंग्रेस की महिला प्रदेश अध्यक्ष है सरिता आरिज और इसके साथ ही बीजेपी की जो महिला प्रदेश अध्यक्ष है रितू खंडूरी जी दोनों ने ही एक बात कही है दोनों की बातों में समानता है दोनों ने कहा है कि वो अपनी पार्टी के आला कमान से एक दरख्वास करती है कि इस बार पार्टी 40-50 फीसदी महिलाओं को सीटों में जगा दे दर्शो को अगर कुछ आंकड़े आपके सामने रखें तो देवभूमी का इतिहास काफी परिशान करने वाला नजर आएगा देवभूमी में 21 साल का अगर हम पूरा उतिहास पढ़ते हैं तो वहाँ पर ये समझते हैं कि आप भी तक सिर्फ 10-15 फीसदी महिलाओं को टिकट दिया गया जबकि समझे है कि आधी आबादी की बात होती है लेकिन सिर्फ 10-15 फीसदी महिलाओं को टिकट दिया गया इसके साथ ही अगर हम सीधे आकड़ों पर जाएं तो 38 लाख महिला वोटर जहां पर हो वहाँ पर आपको सुनकर आश्चर होगा कि किस साल के तियाहस में 2002 और 2007 दोनों ही चुनावों में 4-4 महिला विधायक बनीगा तो सिर्फ 5 दर्चुको आखिर महिलाओं को कम तर क्यों आका जाता है कि राज नीती के परिपेच्छे से नजर डाले तो ऐसा है जी बिल्कुल है नित्याहस में इंद्रा गांधी जैसी मजबूत और ताकतवर प्रधान मंत्री को देखा गया तो आज आखिर ऐसा क्यों है कि चुनावों में महिलाओं को टिक्रिट देना भी एक बड़ा मोता है खेर देवगुमी में बात हो रही है इसी पर आज हम भी चर्चा करेंगे हमारे साथ का नाम महमान तमाम जुड़ते रहेंगे लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट है इसको आप देखिए उतर प्रदेश में प्रियंका गांधी ने महिलाओं पर डाउं क्या चला अब उत्राखन में भी उसको लेकर सियासी हल चल बढ़ गई है एक तरफ कॉंग्रेस है तो दूसरी तरफ बीजेपी और दोनों के बीच में अपना संकरा रास्ता बनाने की जुकत में जुड़ी आम आदमी पार्टी तीनों ही पार्टियां महिलाओं को लेकर अब लग गई हैं अपने काम पर एक तरफ जहां कॉंग्रेस पार्टी के पूर मुख्य मंत्री हरी श्रावत कह रही हैं कि अब महिलाओं को जादा अबसर दिये जाएंगे उत्तर प्रदेश की तर्ज पर ही उत्तरा खंड में भी महिलाओं को जादा मौके मिलेंगे और महिलाओं को अब आगे करा जाएका उन्हें प्रतिनिध्यत्यु करने का मौका दिया जाएका यहां तकर शपस भी नहीं होगी तो वहाँ भी हम महिला के पक्षमन लुटेज मानेंगे परसित्यों को और महिलाओं को आउसर दिया है ऐसे में बीजेपी ने सबसे पहले सभी 70 विधान सभा सीटों पर महिलाओं को सह प्रभारी निउक्त किया है यहां महिलाओं को प्रतिनिध्यत्यु दिया गया है जहां महिलाओं को मौका दिया गया है वही देव भूमी उत्राखंड में जहां एक तरफ कॉंग्रेस की महिला प्रदेश अध्यक्ष सरिता आर्य है तो वही दूसरी तरफ बीजेपी की महिला प्रदेश अध्यक्ष रितू खंडूरी है यू तो ऐसा कभी नहीं देखा जाता कि दो विपक्षी पार्टियां एक साथ एक बात एक स्वर में कह दें लिकिन इस बार ऐसा देखा गया है सरिता आरे जी का कहना है कि कॉंग्रेस को 40% सीटे महिलाओं को देनी चाहिए वहीं रितु खंडूरी की भी मांग है कि बीजेपी को उत्राखंड में 50% सीटे महिलाओं को देनी चाहिए प्रियंका गांधी जी ने यूपी में कहा कि हम 40% महिलाओं को यूपी में ठीकट देंगे तो मैडम से मांग करते हैं कि उत्राखंड में भी 2022 में चुनाओ है मैं एक महला प्रदेश अध्यक्स होने के नाते उत्राखंड की मांग करती हूँ मैडम से कि उत्राखंड में भी हम लोगों को 40% टिकट की हम लोग मांग करते हैं मैं तो हर फ्लाट्पॉम पर हर फोलम पर गहते हूँ तो मैं चाहूँगी कि जादा से जादा अर्टिकेट पहलों को में और बहुत हमारे पास मेरे लोरियस लेने हैं जो इस वक्त विखायर के बने के लायक हैं बरना भी चाहिए मिलना भी चाहिए वहीं सियासी घमासान के बीच फसी आम आदनी पार्टी कुछ भी कहने से बड़ा साफ बच्चती नजर आ रही है आम आदनी पार्टी का कहना है कि वो चुनाओं में हैं और सीधे आरोप लगा रही हैं कि ये सिर्फ चुनावी बात है चुनाओं खत्म होने के बाद से महिलाओं पर चले दाओं की बात भी खत्म हो जाएगी ऐसे में आम आदनी पार्टी ने पस्ट कहा है कि उनके पास विकास के मुद्दे पर चुनाओं है और वो इसी मुद्दे पर चुनाओं लड़ेंगे क्योंकि ये सिर्फ चुरावी लॉलीपॉप है जिसको लेकर दोनों पार्टियां अपनी अपनी बात रख रही हैं वहीं एक कड़वा सच अगर आपको बताएं तो देव घुमी उत्राखंड में तकरीबन 38 लाख महिला वोटर हैं प्रदेश की आबादी के साथ क्या कुछ हुआ है कि साल में इसका आपको बताते हैं पिछले की साल में 10-15 परतीशत टिकट ही दिये गए हैं सिर्फ महिलाओं को आपको बता दे कि इससे पहले 2002 में सिर्फ 4 महिला विधायक बनी थी तो उत्राखड में अब क्या महिलाओं को प्रतिने दित्तों देने की तयारियां शुरू हो चुकी है या सिर्फ ये चुनावी एजेंडा है जिसमें सभी पार्टियां महिलाओं को साधने की कोशिश कर रही है और महिला वोट पाने के लिए क्या ये सिर्फ चुनावी स्टन्ट है ये देखना जरूरी होगा प्यूर रिपोर्ट न्यूस वाल इंडिया ठीक है महिला नेताओं को भी अब टिकेट वित्रंट की जो बातचीत है वो देव भूमी में उटने लगी है अच्छी बात है बाकी तो सब जैसा कि उत्राखंट में कहा जाता है कि भोले नाथ हैं लेकिन इसके साथी एक और सवाल है किया ये सिर्फ एक चुनावी स्टन्ट तो नहीं है जिस तरीके से पार्टिया चुनाओं से पहले नए-नए मुद्दे लेकर आती है नए-नए बाते करती है नए-ने स्वारों में नए-नए बड़ी-बड़ी बाते कर जाती है लेकिन उसके बाद चुनाओं के जाते ही सब चुम अंतर सब डिमने शुनाद है तो क्या दर्शु को ये ऐसा तो नहीं कि ये सिर्फ एक चुनावी स्टन्ट हो जहां पर महिलाओं के सहारे अपनी नईया पार करने के जुकत में चुड़ी पार्टिया सब कुछ कहे और सुन तो रही है लेकिन इनके मन में कुछ हो रहा है तो क्या अब महिलाओं भी मुद्दा है क्या महिलाओं को टिकेट दिया जाना या ना दिया जाना क्या एक मुद्दा बन चुका है जबकि महिलाएं आधी आबादी की एक हमारी जनसंख्या है जैसे पुरुष है वैसे ही महिलाएं हैं समानता का धिकार है लेकिन इसके बावजूर आखिर अभी तक इनको टिकेट वित्रड में राजनीती में बड़े पदों पर या फिर चु मनोज इस्तवाल जी है वरिष्ट पत्रकार है इसके साथ ही दिनेश खुलबे सहाब है बाजपा नेता है हिमानशुप पुंडीर जी है प्रवक्ता है आम आदमी पार्टी के आप तीनों का बहुत-बहुत स्वागत है सत्यमेव जैते में सबसे पहले दिनेश खुलबे सहा आपकी पार्टी की महिला प्रदेश अध्यक्ष कह रही हैं कि 50% जो सीट्स हैं वो यहाँ पर महिलाओं को दी जानी चाहिए लेकिन ऐसा इतिहास पर नज़र डाले तो ऐसा दिखता नहीं कि आपने ऐसी कोशिश कभी भी की हो तो क्या इस बार महिलाओं को प्रतिनिध्यत् जहां तक इत्यास की बात करते हैं 70 वरसों तक कंग्रेस पार्टी ने इस देश में राज किया और महिलाओं का हमेसा हमेसा अपमान हुआ और एक पार्टी की सरकार मातरी बनके रह गई अगर मैं आज की बात करता हूँ जब भारती जनता पार्टी का समय सुरू हुआ है भा ऊnt नजदीक चुनाओं की बात करें मैं भाइच्पा के काल की बात करता हूँ अबी 2019 के चुनाओं की बात करें भारती जनता पार्टी के 40 40 73 महिला चुनी गई उसके दूसरी तरह जिस कंग्रेस पार्टी की पřियंका गांधी 40% महिला को आरक्षयं की बात करती है एत ऐस कं आपने बात कहा से हैं एक तरह से यह कहा गया एक तरह से आपके अन्सपरटी नहीं पर यूट रचाइब किया शहा इसन पर उधर पाइगी? पर आपके ले नहीं कहीं थी ठीपिए अन्सुअ तो पिछली दफा सिर्फ पांच महिला विधायक तो टिकट बाटने में कंजूसी तो की गई है तब ही तो महिला विधायकों की संख्या है वो कम है परदेश की नहीं बाट राष्टी पार्टी भारती जंता पार्टी की नीतियों की है और 2019 का परिणा हम देख चुके हैं कि बारती जंता पार्टी ने महिलाओं को जो सम्मान लिया उसी का कारण था कि कांग्रेस से 40-7 सथ ज्यादा हमारी पार्टी का है और आप ये 2022 का चुनाव होना है इसमें हमें इस्वास है कि महिलाओं को समुचित सम्मान मिलेगा हिमानशू पुर्णिर जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रवक्ता हैं आमाद्धी पार्टी के हैं हम महिलाओं के मुद्दे पर बात नहीं करेंगे हम विकास के मुद्दे पर बात करेंगे तो आखिर महिलाओं के मुद्दे पर बात क्यों नहीं करेंगे आपकी पार्टी और आपकी पार्टी के पास कोई ऐसा विजन है जहां पर महिलाओं को समानता का धिकार राज़नीत के परिपेक्ष में दिया जा सके ऐसा कुछ है आपके पास ये पोरी महिलाओ को सम्मान किया जाता है। तो हमारी महिलाओ को हमने सुरू से संबान दिया है। और हमारी पार्टी में जितना सम्मान दिया जाता है, उतना और किसी पार्टी में दिया भी नहीं जाता होगा। नहीं सम्मान के साथ ये टिकट की भी बात हो दीए, जो वेक्ती योग्य होगा, हमारी पाटी पहली बार उस्त्राखण चुनाव लड़ दिये, जो योग्य वेक्ती होगे उन्हें टिकट वितरण उसी इसाफ से होंगे, और जहां तक महिलाओ के सम्मान की बात है, तो तो आप क्या कहना चाहते हैं मतलब पिछली दफ़ा जो पांच महिला विधायक बनी है इससे पहले हुए चुनावु में भी चार-चार महिला विधायक बनी है आप कह रहे हैं योगिता के अधार पर ही टिकेट दिया जाता है तो क्या महिला योगे नहीं सबस्ते आप कॉपरेश और भाज कपर परिवारवाद की राजिती करते हैं जिनके परिवार में पहले से जो नेता लोग रहे हैं उनहीं के बच्छे आगे उन्हें को टिकट दिया जाता है यह तो इन्नों पार्टियों ने रीद बना रख़्िये हमारी पार्टी का यह कहना है कि जो योग निया जाना चाहिए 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 जो सीटे हैं वो महिलाओं को दी जाना चाहिए महिलाओं को सिर्फ आम आद्मी पार्टी में नहीं बाकि हर पार्टी में सम्मान दिया जाना चाहिए प्रियंका गांधी ने उत्रप्रदेश में महिलाओं को चार फीसिदी टिकेट देने का एक बड़ा फैसला किया है तो आप ऐसे में अगर आप सम्मान देने की बात भी कर रहे हैं आप कहरे हैं आपकी पार्टी में काफी योग महिलाओं भी हैं तो आप भी बोल दीजिए कि इनका यह चुनावी स्टन्ट है आपका चुनावी स्टन्ट क्या है आपका वी कुछ चुनावी स्टन्ट होगा उत्तना काम के राज़िती को बदलने का समय आचुका है जितनी कंब उत्तरकंट से आपको खास प्रेम लगता नहीं पूरे देश की जो लोग है वो आमाधी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं यह कौन सा सर्वे हैं कहां आपको कैसे पता लगता है थोड़ा हमको भी समझाईएगा पूरे लोग हम बताते हैं आपकी मीडिया वाले लोग अपना बना रहे हैं तो लोग जनता में पसंद कर रही है वो खुद कह रही है कि एक विखल्प के रूप में उत्राखंड के अंदर आमाधी पार्टी आनी चाहिए हम परेशान हो चुके एक किस सालों से हमने इस दिन के लिए उत्राखंडी बनाया था कि उत्राखंड के अंदर पूर अविश्व दूर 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 से लोग अमाधी इस दिन के वात आप से इसकी जो ख्याती है पूर अविश्व में हुई है अच्छा जो चीज आपके सामने प्रतेक्स है आप एक बार खुछ आईए आप तो मीडिया वाले हैं आप तो कहीं पर भी जा सकते हैं आप खुछ आगे सर्वे कीजिए आप कहिए कि दिल्ली कंदर काम नहीं हुआ है दिल्ली की बसों मेरे नहीं लगे सले कीषिए मैशल ट्रपार्णि आप लिए अच्छी श्वास में स्वास ज़िए नहीं दे गई हैं इसमें उपिक्षा की गई उनकी तो कंजूसी क्यों करती है प्लिटिकल पार्टी महिलाओं को आखिर हमेशा पीछे क्यों रखा गया यह पुरुषो पुरुष प्रधान जैसी रणीती जो है यहां क्यों नजर आती है चुनावों के लिए हमारी पार्टी में ऐसा बिल्कुल कहीं कुछ भी नहीं है हमने महिला को समान दिया और आगे पुरुष तो बहुत ठीक है ठीक है उठाखन की बात करें तो यहान का भी परदान परधान पहनेजे रहा है यहां कोई ब़ी कारिया मांगरिक कारिया हो मांगर आहो मेले पहले होora हो ्स दिए खिलो पहले मैला किता दिमाती तो ति उसके पीशे तो परिवार होता है क्या निाख कर रहे हैं, तैसे हमीद कर रहे हैं। तो पार्टिय जाने, लेकिन उत्राखर्ण के घर गढ़scheid में महलय सरवोच है, बतरवेफ्रokay के मुख्या के तरह." पूरा पूरा पूर पूरा पूरीवार हमाहेत होता है उनके अगूरता है, अप रही। राज़ीति के सारी जित्ती में आजकल तूपती थी राज़ीति और जो भी दित्तिया इस समय चल रही है विदान्तों चुनाओं को बेटके हुए उत्तर पढ़ने से रुत्राखंड में इतने साथ 40% की बात हो दिया आज तक कॉंग्रेस ने इतने साल राज किया तो उसके पहले कॉंग्रेस कहा थी भाज़प्ता की मैं अपर परदेश पर जहां करता हूं तो भाज़प्ता ने परदेश में अधी हमारे वो पूर्व कभीना मंती प्रकास पंट एक्सपायर हुए तो उनकी जगे उनकी मेडम आई है उनको तिकर दिया अपनी बेटीन जगे से ऐसे हो गया हुए तो आप यह कहना चाहते है ने इस्तवाल साथ यह गलत कॉमेंट है आपका योगिता की भी बात होती है मुझको ऐसा लगता है कि टिकेट वित्रण में कंजूसी की गई होगी योगिता की बात नहीं होती है अगर आप योगिता की बात करेंगे तो आप यह कहना चाहते हैं कि महिलाएं अगर सीधे तौर पर करूं तो पांच फीज़दी महिलाएं को आप योगिता नहीं है यह आप चुनाव किसी दहें से जीतेंगे मानियर, फिर मुला आना चुनाव जिटा देगा आपको, यह ठीक था कि भाजप्पा में मोदी का चेरा था, और मोदी के चेरे के आदार चुनाव जीत कर पार्टी आ गया है, तो उससे में पार्टी कमाल भी ठुस्ता किया था कि हाँ, इसमें बड़ोतरी 5 कि यह का दस हो, दस हो, दस हो, जीत हो, चारीस परसेंड की जहां ततर बात करेंगे, ना आज होगा, या आने वाले कल में कभी शंबा हो पाएगा, कि 40 परसेंड को ही निए पार्टी, क्यों नहीं हो पाएगा, यह जनली की कोशिश चर्चा के लिए इस जो में चे अपिटरियास का मंपोख भी, तो पॉलिटिकल पार्टी को भी से लिजब स्वाथ का इसाथ ही इस मोइज इस इसके साथ ही दिनेश खुलर ऑख जी तो आज हम बात कर रहे हैं कि आखिर उत्तराखंड में देव भूमी में महिलाओं को टिकट वित्रण में हमेशा और सदयों कंजूसी क्यों की जाती है ये भी तो आखिर पॉलिटिकल पार्टी की ही जिम्मेदारी है कि महिलाओं को बढ़ चड़ कर आगे बढ़ने के लिए उ 24456 ये समस्या है इसका नेदान की जनुरू सत्यमीफ जैते में फिलाल के लिए इतना है कलेको और फिर आपसे मुलाखा इतन तक के लिए शुक्त